हलो फ्रेंड्स मैं परिक्षित जोबन पुत्रा लाइफ मनेजमेंट कोच एन मोटिवेशनल स्पीकर आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूँ मेरे सक्सेस्फुल पारेंटिंग के डेली मेडिटेशन प्रोग्राम में दोस्तों यह मेडिटेशन का मैक्जिमम बेनफिट ले प्रयोग करें और ज्यादा अच्छा परिनाम पाने के ही तूं मम्मी और पापा दोनों का यह मेडिटेशन को करना ज़रूरी है और यह मेडिटेशन को डेली बेजिस पे यदि आप करना चाहते हैं तो मेरा परिक्षित जुबन पुत्रा लाइफ कोच नाम का एप डाउनल करें इसमें यह मेडिटेशन डेली बिजिस पे आप कर पाएंगे यह मेडिटेशन के लिए आप एक शान इवं आराम डायक जगा को पसंद करें आपके साथ की चीजवस्तूओं को बाजू पर रखतें मोबाइल हो तो उसे फ्लाइट मोड पर या साइलेंट मोड पर रखत और अब दी में से अपनी आखे बन करें दी में गहरी सांस अंदर भरें दी में गहरी सांस बाहार और दी में गहरी सांस अंदर भरें और दी में गहरी सांस बाहार Very good Now Relax your body अपने पैरों से लेकर सर तक हर एक पार्ट को ढिला छोड़ दे Relax your body दोनों पैरों को ढिला कर दे दोनों हाथों को ढिला कर दे कमर पेट और पीट को भी Relax कर दे अपनी गर्दन और चहरे के सनायों को भी Relax होने दे Relax and relax महसूस करे कि आपका पूर शरीर Relax हो चुका है and now नजर के सामने अपने बच्चे को विजुलाईज करे उसकी प्यारी सी आँखों को देखे उसकी मासूमियत उसकी प्यारी सी हसी सब कुछ विजुलाईज करे and now अब जो मैं कहने जा रहा हूं वह सारे शब्दों को मन ही मन में repeat करे और यह शब्दों को पूर दिल से महसूस करे मैं उपर वाले का शुक्र गुजार हूं क्योंकि उसने मुझे एक ननही सी जान को पालने का हक दिया है और मैं यह जिम्मेदारी भली बाती जानता हूं मैं एक सफल पैरेंट हूं मेरी सफलता का आधा दुसरों की राई पर नहीं लेकिन मेरी और मेरी बच्चे की खुशी पर है मैं एक हैपी पैरेंट हूं मुझे गर्व है मुझ पे और मेरे बच्चे पे मेरा बच्चा भी मुझसे बहुत खुश है और मेरे पैरेंट होने पे उसे भी गर्व है मैं एक हैपी पैरेंट हूं मुझे गर्व है मुझ पे और अपने बच्चे पे मेरा बच्चा भी मेरे साथ बहुत खुश है और मेरे पैरेंट होने पे वो गर्व महसूस करता है बच्चे के साथ मेरा बिहेवियर, लव, केर and रिस्पेक्ट वाला होता है और बडले में मुझे भी बच्चे की और से बहुत सारा लव, केर and रिस्पेक्ट मिलता है मैं एक सक्सेसफुल पारेंट हूँ मैं एक हैपी पारेंट हूँ गर्व है मुझे अपने आप पे और मेरे बच्चे पे मैं सक्सेसफुल पारेंटिंग के सेवन लौज का रेगुलर पालन करता हूँ I always try my best मैं बच्चे की प्रती मेरी इच्छाओ को इवन अपेक्शाओ को गुसा किये बिना प्यार से और आराम से एक्स्प्रेस कर सकता हूँ मेरा बच्चा भी मुझे हर बात पे सपोर्ट करता है जब भी मुझे जरूरत हो तो मेरी हेल्प करने में वो खुशी महसूस करता है मैं भी उसे उतना ही सपोर्ट और हेल्प करने के लिए हमेशा रेडी रहता हूँ मेरा बच्चा और मेरा परिवार मेरी जीवन की फर्स्ट प्रायोरिटी है मैं एक सक्सेसफूल पारेंट हूँ मैं एक हैपी पारेंट हूँ मुझे गर्व है अपने आप पे और अपने बच्चे पे मैं सक्सेसफूल पारेंटिंग के सेवन लोज का रेगुलर पालन करता हूँ बच्चे के भविश्य की चिंता करना, उसे बात-बात पे टोकना या डांटना, उस पे गुसा करना या हात उठाना मैंने छोड़ दिया है। अबसे बच्चे के आज को निखारना है, उसके साथ बिताए हर पल को खास बनाना है। मैं सुईकार करता हूँ, मैं एक सक्सेसफुल पारेंट हूँ, मैं एक हैपी पारेंट हूँ, गर्व है मुझे अपने आप पे और अपनी बच्चे पे, मैं सक्सेसफुल पारेंटिंग के सेविन लौज का रेगूलर पालन करता हूँ। मेरा बच्चा फिजिकली बहुत एक्टिव है, वो बहुत एनरजेटिक है। मैं यह एनरजी का सुईकार करता हूँ, मैं यह भी जानता हूँ कि उसके बहतर भविश्य के लिए यह एनरजी आवश्यक भी है, इसलिए मैं उसे खेलने के लिए complete freedom देता हूँ। मेरा बच्चा फिजिकली बहुत एक्टिव है, वो बहुत एनरजेटिक है। मैं यह एनरजी का सुईकार करता हूँ, मैं यह भी जानता हूँ कि उसके बहतर भविश्य के लिए यह एनरजी आवश्यक है। इसलिए मैं उसे खेलने कुदने का complete freedom देता हूँ। मेरे बच्चे के लिए sports जरूरी है, मैं यह जानता हूँ और उसे इस बात के लिए support भी करता हूँ। जादा खेलने से मेरे बच्चे का concentration, focus और memory power improve हो रहा है। मैं उसके study से और उसके result से बहुत ही खुश हूँ। वो enjoy your exams वर्क्शॉप में सिखाई गई सारी scientific study techniques का daily उपयोग करता है। अब वो अपनी study को और exams को enjoy करता है। मैं एक successful and happy parent हूँ। मुझे गर्व है अपने आप पे और मेरे बच्चे पे। मेरा बच्चा और मेरा परिवार मेरे लिए first priority है। परिवार में हम सब मिल जूल कर रहते हैं। और एक दूसरे को साथ देने में खुशी महसूस करते हैं। मेरा बच्चा और परिवार मेरे लिए first priority है। मेरा परिवार इवं friend circle भी मेरे बच्चों को positive बाते सिखाने में मुझे सहयोग देते हैं। इस बात के लिए हर व्यक्ती का तरीका अलग-अलग हो सकता है। मैं इस बात का संपूर्ण स्विकार करता हूँ। मैं रोज की छोटी मूटी परिशानी से उपर उठकर हमेशा अपनी बच्चे के लिए long term के vision पे ध्यान देता हूँ। मैं एक successful and happy parent हूँ। मुझे गर्व है अपने आप पे और अपने बच्चे पे। बच्चे के विकास के लिए मैं हमेशा अपने विकास पे ध्यान देता हूँ। मैं हमेशा कुछ नई जानकारी या अनुभव लेने के लिए तयार रहता हूँ। मैं मेरे बच्चे में negative से जादा positive चीजों पे जादा ध्यान देता हूँ। मैं बच्चे को टोकने से जादा तारीफ करता हूँ। उसे डाटने से जादा उसके साथ हस्ता और खिलता हूँ। मैं प्यार का balance उसके दिल में हमेशा पनाए रखता हूँ। मैं बच्चे और परिवार के साथ जुड़े हुए सारे दुख, चिंता और गल्तियों से मुग्द हूँ। मैं सारे परिवार का as it is सुविकार करता हूँ। मुझे पता है कि बच्चों की कम्यों को सुधारने से बच्चा जिनियस नहीं बन सकता। पर उसकी खुबियों को निखारा जाए तो वो जरूर से जिनियस बन सकता है। मैं successful in happy parent हूँ। मुझे गर्व है अपने आप पे और बच्चे पे। मैं successful parenting के सातों नियमों का पालन करता हूँ। मैं एक successful parent हूँ। मैं एक happy parent हूँ। मुझे गर्व है अपने आप पे और बच्चे पे। और successful parenting के सातों नियमों का मैं regular पालन करता हूँ। मैं successful and happy parent हूँ। मैं successful and happy parent हूँ। मैं successful and happy parent हूँ। अपनी आखो को दी में से हसते हुए चहरे के साथ खोले। अपने आप में positivity, happiness and confidence को feel करे। I hope कि आपने ये meditation enjoy किया होगा। और यह meditation का जादा फाइदा उठाने के लिए इसे रोज करना अवश्यक है। इसे दूसरे parents के साथ share करे और उन्हें भी help करे एक successful and happy parent होने में। दोस्तों आप यदि ऐसी धेर सारी चीज़े जानना चाहते हैं। parenting को लेकर, relationship को लेकर तो आप जल्दी से अपने mobile से 080-49-33-6171 पे miss call करें। और दोस्तों आपको मेरी और से regular tips and updates parenting से related मिलते रहेंगे। और मैं आपको ये भी recommend करूँगा कि जब भी आपको chance मिले तो आप मेरा successful parenting का workshop एक बार जरूर से attend करें। या तो फिर आप मेरी book या DVD के द्वारा भी parenting की काफे सारी tips जान सकते हैं। और यदि आपने मेली चैनल को subscribe ना किया हो तो I would recommend उसे subscribe करें। मेरी परिक्षि जुबन पुत्रा Life Coach नाम की app अब available है। तो उसके अंदर काफी सारे videos, audio meditations, blog and quotations ऐसे काफी सारी चीज़े वहाँ पर available है। और यदि आप आपके जीवन के कोई प्रशन यदि मुझे पूछना चाहते हैं। तो मेरी mobile app को download करते हुए, ask us में जाते हुए आपके जीवन का कोई भी प्रशन मुझे पूछ सकते हैं। So thank you very much, मिलेंगे next week. Take care, bye-bye.